जैने सातियों आज का विशा है मद्द प्रदेश में इस्थित मालवा का बठार चेत्रफल की दश्टी से मद्द प्रदेश का सरवादिक विश्टरचेत्र मालवा का बठार अपने सांस्कतिक प्रष्ट भूमी रहन सहन खान पान और अध्योगिक विकास के लिए ये ना सिक मद्द प्रदेश वरणपुरे भारत में एक महत्पून इस्थान रगता है प्राचीन काल में मालव यौधे जाती से शासित था मौरियों के सामें में गुप्टकाल में भी इसने अपने वैभाव को प्राप्ट किया सम्राट अशोक शासक बनने के पूर वो जैनी का गवर्नर था और विदिशा में उसके ससरान थी बाद में मुसल्मान शासिकों द्वारा इससे शासित किया गया हलाकि उसके पूर्प परमार वंशी राजा गोज यहां के प्रसित दिशास्थ हुए है मुसल्मान शास्कों ने यहां पर शासन किया इसके पस्चाथ मराठो ने प्रवेश किया मराठो ने शासन किया और अंतमी अंगली जुकिन इंत्रण में आया मालवा के बारे में कहा जाता है मालव माटी, गहन गंभी, पंपग रोटी, डगडग मीर अहिल्या माता के इस छेत्र में और धुगी विकाजबी परहाप्त रचुका है प्रदेश का पश्वी भाग मालव का पठाव दक्कन ट्रेप की बेसार्ट चट्टानों से निर्मिट है इसका निर्माण क्रिटेशिस काल के अंतिम समय में लगभग साथ लाक वर्ष कूर ज्वाला मुखी छेत्र के बहाओ के कारण ज्वाला मुखी से निकले लावे के कारण इसका निर्माण हुआ बेसार्टिक चट्टानों से निर्मिट यह मूलता काली मिट्टी का छेत्र है रेगुर युक्त काली मिट्टी होने के करण यहां पर कापास की अधिक्ता पाई जाती है इस मिट्टी में लोह तक्त्य की भी अधिक्ता है इस चित्र की वार्षिक वर्षा लगभग 60-75 सिंट लगभग है यहां प्रवाहित प्रमुख नदियां हैं चंबल, माही, छिपरा, सोनार, काली सिंद, पारवती, गंभी, धसान, नेवाज, वार्णा, तिंदोनी, आदी यहां की प्रमुख चोटी है, सबसुची चोटी सिंगार चोटी है, उसके पस्चा जाना पाव चोटी और सित्ती से नमबर पद्धाजारी चोटी है करकरेखा लगभग इसके मद्द से गुजरती है, मालवा का पठा नर्वदा और चंबल के बीच जल्विभाजक है चीनी यात्री मैं आपको एक महत्वकून बात पताना चाहता हूँ गुप्त शासक चंद्गुप्त दुती के समय में चीन से एक यात्री फाहयान हिंदुस्तान की यात्रप पर आया था और वो मालवा की जल्वाईव से बड़ा प्रभाइत हुआ था फाह्यान ने अपनी आपको कथा में मालवा की जन्वाईउ को दुनिया की सरसेष्ट जन्वाईउ बताया क्रशी फसलों के दस्ति से मालवा का पठार दो भागें बटा हुआ है जिसे वो पश्चमी मालवा या पूर्वी मालवा के नाम से जान सकते हैं पश्वी मालवा का पाश्प्रधान चेत्र है जबकि पूर्वी मालवा गेहन प्रधान चेत्र है। इसकी उसातुचाई मालों के पठार की उसातुचाई लगभग 500-610 मिटर है, 17 जिलों में यह पठार विश्तरत है, जिनमें सबसे प्रमुख जिला जो है इंदौर है और उसके पस्चाद गुपाल और उसके आसपास के बहुत सारे छेत्र, और द्यवीज दिश्टी से यह मं मत्रदेश का सबसे सम्रद्द चेत्र है, मत्रदेश का पहला स्पेशल एकनॉमिक जोन विशेश आर्थिक छेत्र, पिथमपुर यहीं परसे थे, पिथमपुर राजस्ट जिला धार में आता है, लेकिन अध्युवीज जिला इंदौर में आता है, इसके लावा, जाबगव में मेग नगा, रायसेम में मंडे दीप, राजगड़ में पीलू खेड़ी, शाजापुर में मक्सी, विदीशा में गंजबासोदा, आधी प्रमुख और द्यूगीच छेत्र हैं, साथ यूँ, परटन के द्रश्टी से भी मालवा का पठा एक विस्तरत छेत्र है, एक बड़ा सम्रद्द छेत्र है, इंदौर के सामीपी उज्जैन एक धार्मिक नगरी इस्थित है, जहां पर प्रत्तेक बारा वर्ष में सिहस्त मेले का आयजन किया जाता है, सिहस्त एक ग मुकारेश्वक और दूसरा महाकाल वज्जैन, धार्मिक द्रश्टी से भी मालवाक पठार सम्रद्द है, जहां तक प्राकरतिक सुंदर्ता की बात है, तो वो भी परयाप मात्रा ले, मांडव का सौंदर देखते ही बनता है, एतिहासिक द्रश्टी से रायसेंग जिले में भीम बेट का एक विस्तरत गुफा संकुल है, भीम बेट का गुफा संकुलों की खोज प्रसिद्ध दिहास का प्रोफेसर वाकड करने की थी, धार्मिक द्रश्टी में बाग की गुफाएं बहत प्रसिद्ध हैं, इन में से कुछ गुफाएं गुपतकालीन हैं, डैजर फि मालवा के पठार के बारे में स्इक्शिफ्त जानकारी यही है, तो साथ एक मत्देश का जो सबसे प्रमुख कृदर इस थाल है, आर्थिक दस्ति से जो मत्देश टिका हुआ हुआ है, वो मालवा का पठार के फुम पर ट कभा हुआ है. जयर जय राहित